हेलो दोस्तों, आज के आपको बताऊंगा भाई अपने फ़ोन की आप रैम कैसे बढ़ा सकते हैं। अगर आपको नहीं पता रैम क्या होती है, किस काम आती है, तो हम आपको बता देते हैं। भाई आपने देखा होगा पहले फ़ोन के अंदर रैम कम आती थी और उसके अंदर मेमोरी भी कम आती थी, तो दो जी बी रैम आती थी, आठ जी बी, चार जी बी की में इंटरनल मेमोरी आती थी। तो रैम से क्या होता है भाई, रैम का मतलब होता है जितने आप अपने अंदर एप्लीकेशन डालोगे उन एप्लीकेशन को रन करने के लिए आपको रैम की ज़रूरत पड़ेगी। मतलब जितनी ज़्यादा रैम होगी भाई उतना ही आपके फ़ोन में कोई गेम हो या कोई एप्लीकेशन हो, कोई ऐप हो, वो बढ़िया तरीके से रन करती है। तो अब तो भाई रैम ज़्यादा आने लगी, पर अब उस रैम में भी आपके फ़ोन में ऑप्शन आते हैं कि आप रैम को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं अपनी यूज़ के अनुसार। अगर आप कोई गेम खेलते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं, या कोई एप्लीकेशन आपकी रुक रही है, आपको लग रहा है कि बड़ी एप्लीकेशन सही से नहीं चल रही, तो आप अपने फ़ोन की रैम को भाई इंक्रीज़ कर सकते हैं, रैम को बढ़ा सकते हैं। कैसे रैम को बढ़ाओगे आज की वीडियो में आपको यही मैं बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब देख भाई आपको फ़ोन की सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद जब आप सबसे नीचे करोगे आपको अबाउट डिवाइस यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। अबाउट डिवाइस आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। आप जैसे ही करोगे आपको यहाँ पे आपके फ़ोन की सारी वो दिख जाएगी भाई कितनी बैटरी है, कौन सा मॉडल नंबर है, ठीक है। यहीं पे आपको रैम का ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। रैम यहाँ पे लिखी हुई है जैसे छः जी बी, देखो छः जी बी लिखी हुई है। इस टाइम फिलहाल मेरे में छः जी बी रैम है, इस पर कर देंगे। अब यहाँ पे रैम एक्सपेंशन का आपको ऑप्शन दिखेगा। अगर आपको रैम बढ़ानी है आपको यहाँ से इसे ऑन कर लेना है। अब देखिए भाई आपको रैम कितनी बढ़ानी है, छः जी बी है तो दो जी बी बढ़ा लोगे आठ जी बी हो जाएगी, चार जी बी बढ़ा दोगे भाई छः और चार दस जी बी आपकी रैम हो जाएगी, और छः जी बी बढ़ा दोगे तो बारह जी बी रैम हो जाएगी, ठीक है। आपको क्या करना है, जितनी भी आपको लगता है कि भाई आपकी जितनी ज़रूरत है, जितनी बड़ी एप्लीकेशन है या गेम सही से नहीं चल रहे, तो पहले दो जी बी बढ़ाइए, फिर चार जी बी बढ़ाइए, फिर छः जी बी बढ़ाइए, ठीक है। इसके लिए भाई आपको क्या करना होगा, the setting will take effect after you restart your phone. इसके लिए भाई जैसे आप इसे ओके करोगे तो आपका जो फ़ोन रीस्टार्ट होगा और आपकी रैम जो है बारह, अब देखो यहाँ पे पूछा restart now, discard change, not now करना है। तो अभी मैंने आपको दिखाया था छः जी बी रैम है तो मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ। अब देखो मैंने यहाँ पे छः जी बी पे सिलेक्ट कर रखा है, तो अब ये बारह जी बी मेरी रैम हो जाएगी। तो रीस्टार्ट now पे कर देते हैं और वीडियो को थोड़ा रोक देते हैं। तो लीजिए भाई लोग, फ़ोन हो चुका है रीस्टार्ट। अब चलते हैं दोबारा सेटिंग्स के अंदर और जाकर देखते हैं रैम अपनी बढ़ी या नहीं बढ़ी। तो अबाउट डिवाइस पे चलते हैं और ये देखिए भाई यहाँ पे six G B plus six G B हो चुका है, लेकिन ये मतलब बारह जी बी हमारी रैम हो चुकी है। इस तरीके से भाई रैम बढ़ा सकते हो। जब भी आपको फ़ोन में लगे कोई गेम सही नहीं चल रहा है या कोई ऐप सही नहीं चल रही, तो अपने फ़ोन की रैम को बढ़ा लेना।